हेलो दोस्तों आजकी वीडियो हम सीखने वाले हैं excel के जबजस्त function इसकी blank function के बारे में इसकी Blank function का use कैसे होता है दोस्तों के लिए हम आई की इस वीडियो में सीखने वाले हैं मान लिजी दोस्तों मेरे पास कुछ data दिया हुआ है यहां पर जैसे यहाँ पर कुछ मंतिके नाम लिखे हुए लेकिन यहाँ पर कुछ सेल यहाँ पर ब्लेंक लिखी भी है अब मुझी क्या करना है इनको फिल करना है जिसे मेरे पास यह डेटा लिखा हुआ है अब मैं चाहता हूं चाहूं तो एके करके यहाँ पर कोपी कर लूँ कोपी करके य इसको हम dit만 शिए कहले अब करने की मुझे इस लेक्स पर क्लिक करने इसके बाद निया शीखने यहां पाल रहे होंगे कि होम्स्व में ही पेच्ट इस्पेसिल क्लिक करना है यहां पर आप पेस्ट इस्पेसल पre क्लिक कि दो पेस्ट के कुछ फंग्शन आपको यहां पार्स होने लागें तो दोस्तो 1940 करना क्या यहां पर अपर आपश ब्लेंग तो आप सिरा रखा हुआ है मेरे पास यहां कुछ डेटा सिदिया हुआ है कुछ student के नाम दिए हुए उनके नमबर दिए हुए लेकिन यहां पर कुछ data छूट रहा है जिसे की कुछ काफी सारी सेल यहां पर blank है अब आप से कोई यह कहता है कि आप इसा कीजिए कि इन डेटा में जो blank है या तो आप इनको तो जीरो कर दीजी यह यहां पर कोई डेस लगा दीजे यह एपसेंट डाल दीजे जो भी आप करना चाहते हैं तो आप कर दीजे लेकिन दोस्तों अगर आपके पास यहां पर डेटा अधिक मातरम हो यह जैसे 200 अधिक मातरम हो तो आप एक पर देटा को आप सेलेक्ट कर लीजिए डिलेक्ट करने के बाद अपने कीबोड से प्रेस करना है च्ट्रोल जी तो आपको गुटू का यह उपसन खुल जाएगा अब अपने को क्या करना है जो यह गुटू खुला हुआ है यहां पर आपको इस पेसल पर क्लिक कर दीजिए कुल डिजिए अपने को पेस्ट काम कर रहा है यहां पर जो जितने वी बरन सेल ती वह सेलग्ट होकर आचुकी है, यहां पर को डिटा करने के ह मॐलिजिए मुझे यहां पर करना है कि यहां पर 0 लगाना है या कोई लगाना है वाली ज मुझा लगाते ता हूं तो देखें आप यहां पर इंटरप्रेंट्र नहीं करना है आपको अपने कीबूट से कंट्रोल के साथ अब इंटर प्रेस कीजिए तो देखिए आपकी जो सभी ब्लेंक से लें वो देखिए आपको वहां ब्लेंक से पर आपका डेस लग चुका है और इसी तरह अगर आप यहां पर जीरो लगाना चाहते तो मैं थोड़ा सा बेख हो जाता हूं अब मुझे अगर करना चाहते हैं तो आपकी तो आपकी जो ब्लेंक सेले आप फूरी हो चुकित इस सब्सक्राइब करें